Hi everyone, welcome back to another video of the Epic Tree series. So आज बात करने वाले हैं cousins in a binary tree. काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सो क्वेश्चन की बात करें तो given the root of a binary tree with unique values and the values of two different nodes x and y, okay, return true if the nodes corresponding to the values x and y in the tree are cousins. मतलब बेसिकली एक ट्री मिलेगा, दो वैल्यूज मिलेंगी, तुम्हें बताना है वो दोनों नोड्स कजिन है या नहीं। ओके, अब कजिन होता क्या है, तो आगे कह रहे हैं कि two nodes of a binary tree are cousins if they have the same depth with different parents. ये मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाया हुआ था। So note that in a binary tree the root node is at depth zero and children of each depth k node are at depth k plus one. Okay, अगर नहीं समझ में आया तो समझाता हूँ तुम्हें, बट पहले कंस्ट्रेंट्स देख लेते हैं। सो कंस्ट्रेंट्स कह रहे हैं कि भाई एक्स एंड वाई एग्जिस्ट करेंगे ट्री में, each node has a unique value, very important, x is not equal to y, तो इन्होंने कहा है कि हम तुम्हें दो डिफरेंट नोड्स ही देंगे। The number of nodes in the tree is in the range two से लेकर के हंड्रेड। चलो ग्रेट, अब क्वेश्चन पे जंप करते हैं, इसे समझते हैं एंड then सॉल्व करेंगे। ओके, सो क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, आपको दो वैल्यू मिलेगी एक्स एंड वाई, आपको बताना है ये कजिन है या नहीं। कजिन की डेफिनेशन क्या है, same level, same level but different parent, ये आपकी कजिन की डेफिनेशन है। ओके, जैसे वन एंड टू सेम लेवल पे हैं, लेवल वन पे हैं, बट सेम पेरेंट नहीं है। अब लेवल और डेप्थ इज सेम, ठीक है, आप लेवल बोलो या डेप्थ बोलो, इन्होंने इसको जीरो डेप्थ बोला है, हम इसे जीरो लेवल बोल रहे हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। Okay, anyway, so one and two same level पे है बट इनका पेरेंट भी सेम है, डिफरेंट नहीं है, तो ये ऑब्वियसली कजिन नहीं हुए, ये क्या हो गए, ये सिबलिंग्स हो गए। अगर आपको ये सारी टर्मिनोलॉजीज नहीं पता है तो मैंने पढ़ाया हुआ है। Okay, now let's say three and five की बात करें जो एक्चुअल में हमें मिला हुआ है, तो हाँ यार थ्री का पेरेंट वन है, फाइव का पेरेंट टू है, three and five same level पे हैं, पेरेंट भी डिफरेंट है, तो हो गया ये कंडीशन ट्रू, तो you can return true here. Okay, so बस इसे ऐसे ही सॉल्व कर देते, कुछ खास है नहीं, बस इसमें कोडिंग स्टाइल समझनी होगी थोड़ी सी, तो वो मैं तुम्हें समझाता हूँ। तो अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे, देखो एक चीज़ है कि हम लेवल्स पे यहाँ खेल रहे हैं, जो हमारी दोनों नोड्स हैं वो सेम लेवल पे होनी चाहिए, यानी कि हम लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल यहाँ पे कर सकते हैं। लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल में क्या फ़ायदा है, आप एक टाइम पे एक लेवल की सारी नोड्स देख लेते हो, तब आपके पास सिर्फ एक काम बचेगा, ये देखना कि वो सेम पेरेंट के हैं या डिफरेंट हैं। अब जैसे हमारे केस में थ्री एंड फाइव था, तो मैं लास्ट लेवल पे आऊँगा और मैं चेक कर लूँगा कि यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी फाइव है और इनके पेरेंट्स डिफरेंट हैं। अब पेरेंट्स आपको कब मिलने हैं, एक लेवल पीछे, यानी कि अब इसको रिवर्स में समझो, जब मैं इस पे हूँ, इस नोड पे हूँ, तो मुझे पता है इसके कौन से दो चाइल्ड हैं, मैं तभी चेक कर लूंगा कि क्या इसका चाइल्ड दोनों थ्री और फाइव तो नहीं है। और अगर निकलते हैं कि ये दोनों ही चाइल्ड इसी पेरेंट के हैं, इसका मतलब क्या है, रिटर्न फॉल्स, क्योंकि आपके पेरेंट तो सेम हो ही नहीं सकते, समझे। अब सिंपल थ्री एंड फाइव के केस में भी यही करेंगे, थ्री एंड फाइव इस लेवल पे, तो इसके पेरेंट एक लेवल ऊपर होंगे, तो जब आपके क्यू में वन एंड टू पड़ा होगा, लेट्स से आपके क्यू में वन एंड टू पड़ा था, तो आपने वन को पॉप किया, आपने देखा यार इसका एक चाइल्ड तो थ्री है, थ्री मिल गया, बट दूसरा चाइल्ड फोर है, दूसरा चाइल्ड फाइव नहीं है। तो हमें एक चीज़ तो कंफर्म हो जाएगी कि भाई सेम पेरेंट नहीं है, है ना, ये चीज़ तो कंफर्म हो जाएगी। अब सिमिलरली इसी लेवल की दूसरी नोड टू पे देखोगे तो इसका लेफ्ट चाइल्ड है नहीं, राइट चाइल्ड पे आपको फाइव मिल जाएगा, तो आपको यार three and five same level पे मिल गया, डिफरेंट पेरेंट भी हो गए, रिटर्न ट्रू कर देते हैं इसे, हो गया क्वेश्चन सॉल्व। <laughs> तो बस यही करना है तुम्हें। तो हमें बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हम एक लेवल ऊपर देखेंगे, हम पेरेंट को बस डिफ्रेंशिएट करने का ट्राई करेंगे। अब ये आप कैसे करोगे, इसके पीछे भी बड़ा सिंपल लॉजिक है। तो यार आपकी बी एफ एस एल्गोरिथम कुछ ऐसी दिखती है, आप रूट अपने क्यू में इंसर्ट कर देते हो, उसकी साइज निकाल लेते हो वन, हमें पता है हमें एक्स एंड वाई ढूंढना है, यानी कि थ्री एंड फाइव। अब यहाँ पे हम दो नए वेरिएबल्स का यूज़ करेंगे, फाउंड चाइल्ड जो बताएगा एक लेवल पे कितने चाइल्ड आपको मिले, एंड पेरेंट काउंट जो बताएगा कि एक पर्टिकुलर नोड कितने चाइल्ड का पेरेंट है जो यहाँ पे प्रेजेंट है। समझे? पहले बता देता हूँ कि इन दोनों का जो इनिशियलाइजेशन है वो जीरो जीरो से हो गया, कोई भी चाइल्ड नहीं मिला अभी तक, कोई भी पेरेंट नहीं मिला, ठीक है, दोनों जीरो हैं। सो इन दो वेरिएबल्स का मैं तुम्हें यूज समझाता हूँ। लेट्स से तुम इस वाले लेवल पे खड़े हो, ठीक है। अब जो पेरेंट काउंट है वो तुम इस नोड के लिए अलग निकालोगे, इस नोड के लिए अलग निकालोगे। मतलब जब तुम इस नोड को देख रहे हो तो पेरेंट काउंट जीरो पे इनिशियलाइज हो जाएगा। अब लेट्स से इसने चेंज कर दिया इस पेरेंट काउंट को, क्योंकि यहाँ पे एक चाइल्ड है थ्री, तो ये चेंज होकर वन हो जाएगा, है ना, पेरेंट काउंट एक वन हो गया। अब जब आप इस नोड पे आओगे तो आप वापस से इसे इनिशियलाइज कर दोगे जीरो पे, क्योंकि मुझे क्या चेक करना है कि किसी एक नोड के लिए, चाहे वन चाहे टू, कहीं ये पेरेंट काउंट टू तो नहीं हो जा रहा है। अगर हो जा रहा है इसका मतलब दोनों चाइल्ड एक ही पेरेंट के निकल रहे जो आप ढूंढ रहे हो, समझे? सो, चलो इसे सॉल्व करते हैं। पहला नोड निकाला सेवन, ठीक है। अभी सेवन निकालते ही सेवन का लेफ्ट चेक करो, वन है, क्या वन इनसे मैच कर रहा है? नहीं, कोई बात नहीं, वन को वापस डाल देते हैं क्यू में। अब इसका दूसरा चाइल्ड है टू, क्या टू इनसे मैच कर रहा है? नहीं, तो टू को भी वापस डाल दो क्यू में। ओके, अब क्योंकि आपने वन निकाला था तो साइज हो गई zero. Now since size is zero, check करो क्या तुम्हारे क्यू में और एलिमेंट्स हैं। हाँ यार, दो एलिमेंट और हैं, इसका मतलब नेक्स्ट लेवल में दो एलिमेंट्स हैं। So we came down to the next level. अब क्यू में दूसरी नोड है वन, तो मैंने वन को हटाया, वन का लेफ्ट चेक करो तो मुझे थ्री मिला, तो ऑब्वियसली थ्री मैच कर रहा है, तो मैं यहाँ पे कहूँगा found child one, parent count also one. Clear? तो अब थ्री को चुपचाप इंसर्ट कर दो अपने क्यू में। अब राइट चाइल्ड देखते हैं, तो राइट चाइल्ड है फोर, क्या फोर मैच कर रहा है? नहीं, फोर मैच नहीं कर रहा। सो कोई बात नहीं यार, सिंपल सा अपना फोर यहाँ पे इंसर्ट कर दो, क्योंकि आपने वन हटाया था तो आप इसे माइनस वन कर दोगे। अब साइज अभी भी वन है, इसका मतलब इस लेवल पे एक और नोड बची है। अब फिर से अपने पेरेंट काउंट को रीसेट कर दो जीरो पे। ओके, समझ में आ गया क्यों जीरो किया, क्योंकि सेम लेवल है, इसके लिए देख लिया। अब इसके लिए वापस से पेरेंट जीरो। अब वापस चेक करते हैं, तो हमने क्यू में सारी चीज़ें डाल दी हैं। नेक्स्ट एलिमेंट इज टू, टू को पॉप करो, क्या टू का कोई लेफ्ट है? नहीं। क्या टू का कोई राइट है? हाँ, फाइव है। क्या फाइव मैच कर रहा है? हाँ, फाइव वाई से मैच कर रहा है। तो बढ़िया यार, तुम्हारा जो फाउंड चाइल्ड है वो टू हो गया, पेरेंट काउंट वापस से वन हो गया। अब फाइव को इंसर्ट कर दो अपने क्यू में, ठीक है। अब क्या इसे आगे सॉल्व करने की ज़रूरत है? नहीं। जैसे ही आपको लेवल फाउंड चाइल्ड टू मिलता है, you can say return true from here.
फिनिश, खत्म, क्वेश्चन सॉल्व। तो बस ऐसे ही इसे सॉल्व करना है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, जो आपकी नॉर्मल लेवल ऑर्डर ट्रैवर्सल की होती है, क्योंकि वर्स्ट केस में आप लास्ट लेवल तक जा रहे हो, राइट। तो we can say big O of N, time complexity तो उतनी ही है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, तो ऑब्वियसली अब यहाँ पे एक लेवल पे मैक्सिमम जितनी भी नोड्स हो सकती हैं वो आपकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी, क्योंकि क्यू आपका मैक्सिमम हर लेवल पे भरेगा ना, इस लेवल पे एक नोड, इस लेवल पे दो नोड, इस लेवल पे तीन नोड, तो क्यू में एक टाइम पे मैक्सिमम तीन ही नोड हो रही है ना इस ट्री के केस में। So we can say big of K, where K is the highest number of nodes in any of these levels. समझ में आया? चलो कोड करते हैं। ओके, सो इस कजन सबसे पहले क्यू बना लेते हैं। So queue of tree node and we can call it as q is equal to new linked list. Okay, ये आपने एक queue create कर लिया, ठीक है। Now queue में अपने रूट को डाल दो, तो queue dot offer और यहाँ पे डाल दो रूट को। बाय द वे एक केस हमेशा चेक कर लेना, क्वेश्चन में लिखा हो ना लिखा हो, ये चीज़ अच्छी होती चेक करनी कि if root equal equal null, तो यहीं से भाई रिटर्न फॉल्स, रिटर्न फॉल्स, ठीक है। आ, फासले हमेशा टाइप हो रहा है। ओके, सो हमने क्यू में रूट को इंसर्ट कर दिया। नाउ हमें दो वेरिएबल चाहिए, int child count, I can say child count, ठीक है, और दूसरा हम बना सकते हैं int parent count, right, parent count, या इसे दूसरे वर्ड्स में सेम पेरेंट काउंट भी लिख सकते हैं, राइट, सेम पेरेंट काउंट। और बाय द वे ये हम एक्चुअली ना अंदर ही इम्प्लीमेंट करते हैं, क्योंकि बार बार इसे ज़ीरो करना पड़ेगा, फ़ायदा नहीं है। तो चलो बी एफ एस स्टार्ट करते हैं। तो while not of queue dot is empty, sorry empty, ठीक है। अगर क्यू एम्प्टी नहीं है तब हमें क्या करना है, int size is equal to queue dot size. Okay, size निकाला। Now check at same level, ठीक है, क्योंकि हम सेम लेवल अब चेक करेंगे। So for int i is equal to zero, i is less than size and then i plus plus. आप चाहो तो वाइल लूप भी यूज़ कर सकते हो और साइज माइनस माइनस करते रहो, आपकी मर्जी। Okay, so we can say यार नोड निकाल के दो, free node, node is equal to queue dot poll. Okay, अब ये करते ही मैंने आपको क्या बताया था, सिंपल अपने सेम पेरेंट काउंट को लेके आ जाओ, एंड सेम पेरेंट काउंट, और आपने इसे जीरो बना दिया। अब सिंपल चेक करना है जो आपके एक्स एंड वाई है, क्या इसी नोड के तो दोनों चाइल्ड नहीं है, इसका मतलब उनका पेरेंट सेम होगा। तो यहीं पे चेक कर लो कि if node dot left is not equal to null. Okay, generally हम क्या करते हैं वो लिख देता हूँ, queue dot offer node dot left, and इसी को कॉपी पेस्ट करके हम कर देते हैं कॉपी एंड पेस्ट कि node dot right is not equal to null, तो क्यू में राइट इंसर्ट कर दो। ये जनरल अप्रोच है, राइट। अब इसी में थोड़ा सा चेंज करते हैं। यहाँ पर हम एक इफ डालेंगे कि if node dot left dot val equals equals x, अगर एक्स से मिलता है, या फिर node dot left dot val equals equals y, ठीक है। तो सिंपल आपको यहाँ क्या करना है, same parent count plus plus, और साथ ही साथ आप ऊपर एक चाइल्ड काउंट मेंटेन कर रहे थे, ये रहा चाइल्ड काउंट, इसे भी क्या कर दो, प्लस प्लस, ठीक है, चाइल्ड काउंट प्लस प्लस। अब यही काम आपको नीचे करना है, बट किसके लिए, राइट के लिए। सो इसे कॉपी करके यहाँ पे ले आते हैं, पेस्ट कर लेते हैं। अगर नोड का राइट और यहाँ भी राइट एक्स या वाई के बराबर है, तो अगेन सेम पेरेंट काउंट बढ़ाओ, चाइल्ड काउंट बढ़ाओ। अब ध्यान से समझना मैं क्या करूँगा, इस इफ़ को बंद करते हैं, इस वाले इफ़ को बंद करते हैं। अभी देखो हम सेम लेवल पे हैं, बट हमने एक नोड देख लिया। अब जस्ट इन केस इफ़ जो तुमने सेम पेरेंट काउंट निकाला है ये टू हो जाता है, है ना, ये टू हो जाता है, इसका मतलब सेम लेवल सेम पेरेंट, तो क्या करना है, रिटर्न फॉल्स, रिटर्न फॉल्स। अब अदरवाइज मैंने तुम्हें कहा था रीसेट करना है, बट क्योंकि मैं हर हर बार जैसे ही एक नई नोड देख रहा हूँ इसे जीरो से इनिट ही कर दे रहा हूँ, तो वो ऑटोमेटिकली हैंडल्ड है, ठीक है। अब इस फॉर लूप को बंद करते हैं। फॉर लूप बंद मतलब एक लेवल आपने देख ली, तो now here you can say कि इफ़ जो तुम्हारा चाइल्ड काउंट है, ठीक है, अगर तुम्हारा चाइल्ड काउंट इक्वल्स इक्वल्स है टू के, तो ये तुम्हारे लिए खुशी की बात है, रिटर्न ट्रू मिल गए भाई, रिटर्न ट्रू। क्यों? क्योंकि अगर सेम पेरेंट होता तो रिटर्न फॉल्स हो जाता, बट सेम लेवल है एंड डिफरेंट पेरेंट है, तभी यहाँ तक पहुंचा है, तो you can say return true. Otherwise दूसरा केस आपको क्या चेक करना है कि if child count is greater than zero, ठीक है, या दूसरे वर्ड्स में equal to equal to one भी लिख सकते हो, कि अगर दोनों में से कोई भी एक नोड मिल गई है, इसका मतलब अगली नोड बाद में मिलेगी, सेम लेवल तो होगा ही नहीं, तो रिटर्न फॉल्स। फासले कम ही नहीं हो रहे। <laughs> सो बस हो गया ये। अब इस वाइल लूप को भी बंद कर देते हैं। अब मिलियन डॉलर क्वेश्चन, यहाँ क्या रिटर्न करें, ट्रू या फॉल्स? रिटर्न क्या करें, वाई फॉल्स या वाई ट्रू? देखो भाई ट्रू तो तुम्हारा एक ही केस में होगा, ये हमने लिख दिया, यहीं पे ट्रू होना है अगर होना है, अगर नीचे आता है तो रिटर्न फॉल्स, सिंपल बात है, ठीक है। चलो ना इसे रन करा के देखते हैं। So hopefully this should work and it did यार, क्या बात है, वन शॉट चल गया। सबमिट करा के देख लेते हैं and hundred percent faster we handled all the case, शाबाश। तो क्या यही था आज की वीडियो में, आई होप आपको समझ में आया होगा। बाय द वे हाँ, ये थोड़ा सा कोड करने में टिपिकल है, so definitely it is not an easy level problem. मैं इसे मीडियम uh, लेवल में कैटेगराइज करूँगा। सो या ये था आज की वीडियो में, आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई है, और अगर आई है यार तो इस वीडियो पे लाइक ज़रूर कर देना, आपके लाइक से हमें बहुत हेल्प होती है। तो यार यही था आज की वीडियो में, मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.